नमस्कार मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं RPS समाचार आए शुरुआत करते हैं आज की खास ख़बर से माफिया अतीक एहमद की वकील विजय मिश्रा पर कस्ता कानूनी शिकंजा दो मुकदमों में चार्ज शीट दाखिल माफिया अतीक एहमद और उसके परिवार के मुकदमों की पैरवी करने वाले वकील विजय मिश्रा पर कानून का शिकंजा कस्ता हुआ दिखाई दे रहा है प्रियागराज पुलिस ने विजय मिश्रा के खिलाब दो मुकदमों में चार्ज शीट दाखिल की है प्रियागराज के चर्चित उमेश पालवा दो सरकारी गनर सूट आउट केस और लकड़ी व्यापारी सहीद एहमद से तीन करोड रुपे की रंगदारी मांगे जाने के मामने में चार्ज शीट दाखिल की गई है बता दें कि उमेश पाल शूट आउट केस की विविचना में वकील विजय मिश्र का नाम सामने आया था इसके लाबा दरियाबाद इलाके के रहने वाले लकड़ी व्यापारी सहीद एहमद को 20 अपरेल को फोन कर माफिया आतीक एहमद के नाम पर तीन करोड रुपे की रंगदारी मांगने के मामने भी चार्ज शीट दाखिल की गई है पुलेस की जांच में यहर जानकारी सामने आई थी कि वकील विजय मिश्र ने ही माफिया अतीके भाई अश्रफ और बेटे असद को फोन कर उमेश पाल के कोट से निकलने की मुखबरी की थी विजय मिश्रा को अब तक कुल नौ मामलों में आरूपी बनाये गया है उसके खिलाब पहला केस साल 2003 में दर्ज हुआ था विजय मिश्रा के खिलाब गैंगिश्टर एक के तहत भी कारिवाही हो चुकी है बता दें कि यूपी अश्टी एफ ने हाल ही में माफिया और देवंगत पूर्व सांसा अतिक एहमद के मेरट निवासी एक रिस्तेदार कमर एहमद काजमी को गरफतार किया है कमर एहमद काजमी पर फरजी कंपरियां बना कर फरजी इवेव बिल के जरिये 100 करोड रुपे से अधिक टेक्स चूरी करने का आरूप था इसी साल 2023 में फरवरी में प्रियागराज में उमेश पल की दिन दहाड़े हत्या हुई थी वही अपरेल में प्रियागराज में आतिक और अश्रफ की गोली मार कर हत्या कर दी गई इस मामले में जाच करने के बाब दूद 6 मुख्य आरूपी अभी भी पुलिस की पहुंच से बाहर है खबरों में अब तक लिए बस इतना ही फिर हो गई आपसे मुलाकात कुछ ऐसी बड़ी खबरों के साथ तब तक लिए नमस्कार और देख तेरी आर्पियस समाचार हमारी वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जड़ाएब